Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक latest और एक इंटरेस्टिंग video लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat और pakistan के रिश्तों पे खास नजर गहरी पकड़ रखते हैं। तो ये video काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और channel पर नए हैं तो channel को Subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए latest इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
कौम को बता दिया है कि तुमने काम नहीं करना, मैथ जो है वो रेसिस्ट है, हफ्ते में सिर्फ चार दिन काम किया करो, तीन दिन गांजा पिया करो, दमादम मस्त कलंदर और, और दम मारो दम करो सारा। ये ये उसकी ट्रेनिंग थी और ये कर रहे हैं। उसकी वजह ये है कि आ, आप चले जाएं हार्वर्ड में, प्रिंसटन में, सिर्फ दो कौमें नजर आएंगी आपको पढ़ती हुई, भारतीय हैं या चाइनीज। यहाँ इनके बच्चे तो ना सेट कर सकते हैं, ना जी मैट कर सकते हैं, ना एल सेट कर सकते हैं, आ, कुछ भी नहीं कर सकते, ना ही ये एक मेरा देखें, मुझे ये बताइए, अगर कौमें थकी ना होती तो दो हज़ार डॉक्टर India से इंग्लैंड जा रहे हैं उनके सिस्टम को बचाने के लिए। क्यों जा रहे हैं? वहां नहीं पढ़ रहे ना, वो नहीं पढ़ रहे, वो वो गांजा पी रहे हैं सारे बैठ के। तो दर हकीकत अब इनकी इनके आखिरी दिन आ चुके हैं और ये चल अपने डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं।
तो मगर सर ये साथ साथ Bharat से डरे हुए भी हैं शायद, बाकी उनकी फॉरेन पॉलिसी इकोनॉमी से क्यों बार बार एतराज कर रहे हैं Bharat के ऊपर इलेक्शन से पहले?
नहीं डरे, दो चीज देखें, अब ये फंस गए बड़े बुरे तरीके से। फंसे इसलिए है कि पहले इन, ये ये बिल्कुल पिछले पांच दस साल समझते रहे हैं कि Bharat ही हमें बचाएगा चाइना के खिलाफ, और ताइवान के अंदर और साउथ चाइना सी के अंदर सारा कुछ हो, Bharat ही सब कुछ करेगा। और फिर समझते थे कि हम शायद इनको ट्रेड ब्रेड इसके लालच में लगाएंगे और ये जिस तरह हम कहेंगे चाइना के भी गले पड़ जाएंगे, सारी दुनिया को तोड़ देंगे हमारी खातर। लेकिन मैं समझता हूं कि बड़े wise decision लिए हैं Modi साहब ने और डॉक्टर Jaishankar ने, और उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसी रखी है इकोनॉमी की वजह से। वैसे भी वहां जिस तरीके से उन्होंने करप्शन पे क्रैकडाउन किया है Modi साहब ने, जिस तरह हर चीज जो इलेक्ट्रॉनिक कर दी है, नोट चेंज की है, सारा कुछ उन्होंने सारा तो सारा कुछ हर चीज के पीछे जो भी वो स्टेप लेते रहे हैं वो बिल्कुल ठीक लेते रहे हैं और वो कंट्रोल कर गए। वरना ये तो देखे ना, pakistan बोल के दिखाए जरा इनके सामने, pakistan बोले आईएमएफ के अब वो तलवे चाट रहे हैं आजकल, आपकी बिजली हर चीज महंगी कर देंगे और प्रॉपर्टियां खरीद लेंगे टोरंटो में और दुबई में और लंदन में। आप तो आप, आप pakistan के हालात को देखना है तो महाराजा रणजीत सिंह के आखिरी आखिरी दिनों को आप देख लें।
महाराजा रणजीत सिंह को आखिरी आखिरी दिनों के अंदर उसके हालात देखें, उसके रिश्तेदार उसके रिश्तेदार, उसके लड़कों को किस तरह मारा गया था आखिरी दिनों में, उसके हर लड़के को मर्डर किया गया था, उस मार, मारने वाले भी सिख थे, पंजाबी थे। उनका माइंडसेट पढ़ लें आप, तो ये वही है। और दूसरा ये कि फौज, बल्कि मैं आपको ये भी बताना चाहूँ, आपने फौज की बात की है, दुनिया ये भी बात करती है कि आपकी फौज का आज भी मिजाज वही है जो महाराजा रणजीत सिंह की फौज का था, क्योंकि टैक्स कलेक्शन पे लगा दिया गया था फौज को, और वो टैक्स में करप्शन करते थे वो आगे, और फिर वो उनकी तनख्वाहें इतनी बढ़ा दी गई थी कि महाराजा रणजीत सिंह उनको अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा था। खड़क सिंह स्टोरी पढ़े उनकी, शालामार बाग लाहौर के पास उनकी छावनी थी, जरा पढ़े उनकी भी स्टोरियां पढ़े। तो ये तो सिलसिला
तो सर सबसे पहले तो फ़ौज अपने अंदर से करप्शन खत्म करे ना, अपने अंदर से जो एक एक इनको रह गई है।
नहीं कर पा रहे यही ये, लेकिन उस पर भी मेरी उम्मीदें आपके आर्मी चीफ से थी कि वही करेंगे, और वो जो उनके ऊपर अभी तक किरदार के ऊपर कोई चीज ऐसी नहीं है, मुझे तो अभी भी उन पर उम्मीद है कि वो कुछ कर, करने की सलाहियत भी रखते हैं, तो सब वही रखते हैं, और तो सलाहियत ही कोई नहीं रखता, कोई सलाहियत नहीं रखता इस वक्त, ना किसी के पास पावर है इतनी, ना इख्तियार है किसी के पास। तभी हमेशा आपने देखा होगा कि मैं जब भी बात करता हूं, मैं मैं बॉटम लाइन बात करता हूं कि अल्टीमेट चीजें यही दो लोग ठीक कर सकते हैं। हाँ ठीक, अगर आप करना है, आप मैं आपसे सवाल पूछ लेता हूं आज, आप आपकी मर्जी जिस तरह आप कह रही हैं बातें कि फौज को बैरकों में भेज दें, ठीक। मैंने क्या कहा था कि आपको किसी ने, मेरा ख्याल है मैंने किसी का रेफरेंस दिया था कि pakistan को ठीक करने के लिए भी दुआ करें, अच्छा फौजी, नेक फौजी और नेक मौलवी आ जाए, वही ठीक कर सकते। आज आप फौजों फौज को बैरकों में भेज के आप इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं तो उसको भी दस साल चाहिए, उतना पीरियड आप बर्दाश्त, आपको क्या उस दस साल में कितने जर्नैल चेंज होंगे, कितने जर्नैलों की एक्सटेंशन की बारियां आएंगी, कितने चीफ जज आएंगे, कितने चीफ जजों के, आप मुझे ये बताएं, ये डिस्क्लोज क्यों नहीं करते आप जजों और जर्नैलों की बीवियों और बच्चों के इनकी सिटीजनशिप्स और इनके सारे वो क्यों नहीं डिस्क्लोज करते? अगर अगर उस साइड पे चलना, मुझे एक बात बताएं, आप आप कह रहे हैं ठीक, मैं आ, आपको एक और मिसाल देता हूं। मेरे मुर्शद पाक जो है उनका मैंडेट कौम ने क्या दिया था, और ये कहते आए थे कि मैं जरदारी के पैसे लेकर आऊंगा, मैं नवाज शरीफ को लाऊंगा। वो बच्चा छोटा किधर गया मुराद सईद आज, जो कौमी असम्बली के बेंच पे चढ़ के करता था।
वो तो शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा था कि ज़रदारी साहब को सड़कों पे घसीटूँगा।
कौम मैंडेट देती है करप्शन को खत्म करने के लिए, कौम कहती है अकाउंटेबिलिटी की जाए, सिस्टम नहीं करता ना करना चाहता है, उसका क्या करेंगे आप? आप मुझे उसका जवाब, सब जिम्मेदार इस हमाम में आरजू, इस हमाम में सब नंगे हैं, आप उनको छोड़ दें, चलें छोड़ दें, आर्मी जर्नैल तो आप कह दिया ना आर्मी खराब है, मुझे ये बताएं आपका दूध बेचने वाला दूध का गिलास भी ठीक नहीं दे रहा है, फ्रूट बेचने वाला भी करप्ट है, मजदूर दिहाड़ी लाने वाला भी करप्ट है, हर टैक्सी ड्राइवर भी करप्ट है, क्या करेंगे इसका?
तो सर इसके ज़िम्मेदार तो सब हैं, ये पॉलिटिशियंस भी हैं, ये एजेंसीज़ भी हैं और आप भी हैं।
आप मुझे इसका हल बता दें, आप बता दें हल इसका। मैं बल्कि सबसे बड़ी बात है, मैं तो खुद स्टूडेंट हूं आरजू, मैं तो खुद चाहता हूं हल ढूंढूं इस चीज का, मैं तो खुद चाहता हूं ये कौम ट्रैक पर आए, मैं तो खुद दुआएं मांगता हूं इस चीज के, मैं तो खुद विक्टिम हूं, पैंतीस साल पहले जान बचा के भागा हूं, मैं तो खुद विक्टिम हूं, मैं तो खुद मुहाजिर हो गया हूं आपके सिस्टम की वजह से।
मैं तो खुद चाहता हूं कि आप बताएं मुझे कि इसका हल क्या है। कोई मुझे कोई हल नजर नहीं आ रहा है, बिल्कुल हल नजर। मेरी नजर में मैंने कहा था कि अगर ये कौम ठीक, एक ये, ये मेरी सोच थी कि टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट आती, सख्त क्रैकडाउन किया जाता, अकाउंटेबिलिटी की जाती, पचास हजार लोगों का नाम ईसीएल में डाल के अकाउंटेबिलिटी की जाती और फिर हाँ, और फिर तीन साल उसको रखा जाता, फ्री हैंड दिया जाता, एक्सपोर्ट पे तवज्जो दी जाती, एक्सपोर्ट पे, और बैन कर दिया जाता कि इनको कि हर स्कूल के अंदर मैथ और इंग्लिश पढ़ाई जाएगी और कोई तीसरी जबान नहीं पढ़ाई जाएगी।
हाँ, करेंगे। और अब तो ये ऐसा ऐसा हो रहा है कि जो लोग भाग गए थे इमरान खान के अरेस्ट होने के बाद वो वापस आ रहे हैं और बगैर इलेक्शन के या बगैर कंपटीशन के उनको सेनेटर बनाए जा रहे हैं।
हाँ, सात सेनेटर बना बुखारी।
जुल्फी बुखारी और कई लोग एग्जाम्पल हैं इस बात के।
लेकिन आरज़ू नहीं, ये मैं मैं कौन सा कह रहा हूँ ये हल ये ठीक हो रहा है, ठीक नहीं हो रहा है, बिल्कुल वैसे ही चल रहा है जिस तरह पहले हो रहा था, बिल्कुल वैसे। मैंने आपको अभी पांच मिनट पहले कहा है कि दो चीजों ने आपका सिस्टम मजीद नंगा कर दिया, एचिसन ने और ये छह जजों ने। मैं कौन सा कह रहा हूँ ठीक हो रहा है,
सर ये दो पॉलिटिशियंस को जेल करते हैं इमरान खान को या किसी भी एक्सवाईजेड को इमरान खान के साथ, तो दो फौजियों को भी जेल में डालें ना, आसिम सलीम बाजवा और दूसरों को, सिस्टम अपने आप ठीक हो जाएगा।
बिल्कुल होना डेफिनेटली। और लेकिन एक और बात है ना, साथ में ये भी कहूंगा कि जेल तो जेल है नहीं ना मुर्शिद की, वो कौन कहता है जेल है? आप आप कह सकती हैं वो जेल है जिसमें सारा दिन दरबारी बैठते हैं, मुर्गे और बकरे, देसी बकरों के देसी घी के अंदर रानें तली जाती हैं, जिम बनाया गया है वहां पे, और रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। आप इसको जेल में, कौन सी दुनिया की किसी जेल में डेली बेस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है? जेल में।
सर इसी तरह की दे दें, लेकिन आसिम सलीम बाजवा और जनरल फैज को भी जरा जेल में डाल के देखें।
हाँ, उनको भी एग्री टोटली, बिल्कुल नहीं, फाइव स्टार होटल तो गलत बात है ना, लेकिन हाँ बिल्कुल,
फाइव स्टार होटल दे दें उनको, बंद करें जेल में। नहीं, इमरान खान को जैसे दिया है वही वही सारी फैसिलिटी दे दें, लेकिन इन दोनों को भी जेल में डालें। ये तो बात नहीं ना सर कि पॉलिटिशियन जेल जाता है और ये लोग बाहर घूमते रहते हैं।
मैं बिल्कुल इस पे एग्री करूंगा हंड्रेड परसेंट। मैं जजेस को भी कहूंगा, ब्यूरोक्रेट्स को भी कहूंगा, जो भी गलत करता है pakistan के साथ उसको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने चाहिए, वरना आप नहीं बचेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल यही होना चाहिए ताकि तभी pakistan को बचाया जा सकेगा।
मैं टोटली एग्री करूंगा आपसे, टोटली,
बहुत शुक्रिया sir, thank you sir, thank you sir.
बिल्कुल। बहुत thank you.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और इनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में बल्कि चर्चा की pakistan के हालात के बारे में। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.